सबसे पहले power point को ओपन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे इस टाइटल पर राइट में क्लिक करेंगे और यहाँ पर बॉर्डर्स पे क्लिक करके इसे डिलीट कर देंगे। फिर इसके बाद सब टाइटल पे भी क्लिक करके डिलीट कर देंगे। इसके बाद एक हार्ट की शेप्स लेंगे। हार्ट की शेप्स को हम ऐसे ड्रॉ करेंगे जैसे पेंच के सेंटर में। इसके बाद यहाँ पर हम इसे सेंटर में रख के इसे रेड कलर फिल कर देंगे। रेड कलर फिल करने के बाद इसकी आउटलाइन को भी रेड कर देंगे। रेड करने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसे रखेंगे नीचे थोड़ा सा। अब एक गोल शेप्स लेंगे और यहाँ पर इसके सेंटर पर रखकर इसे ऐसे ड्रॉ करेंगे जैसे लगे बूंद की तरह। इसके बाद इस हार्ट शेप की बूंद में भी हम रेड कलर फिल कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आउटलाइन भी इसकी रेड कर देंगे। फिर एनिमेशन में जाके कस्टम एनिमेशन में जाकर यहाँ पर लगाएंगे इफेक्ट डाउन वाला। डाउन इफेक्ट लगाएंगे यहाँ पर इस पर, यहाँ पे इससे डाउन इफेक्ट लगा देंगे, इससे ये यहाँ पे नीचे गिरेगी। इसके बाद क्या करेंगे, हम इसे बड़ा कर लेंगे। यहाँ से हम इसे बड़ा करते हैं, इसे नीचे खींच लेंगे इसके इफेक्ट को खींचकर यहाँ पर ये सेट कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसे सेलेक्ट कर लेंगे इफेक्ट वाली बूंद को, इसे control C control V copy paste करके इसे सेट कर लेंगे। यहाँ से हम काफ़ी सारी बूंदें बना लेंगे, ऐसे कंट्रोल सी कंट्रोल we करके इन्हें सेट कर लेंगे बारी बारी से। सेट करने के बाद यहाँ पे कॉपी पेस्ट इसे इधर लगा लेते हैं। यहाँ पर नीचे सेट करने के बाद यहाँ पर ये सेट हो जाएंगी। कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट करके ये सेट हो जाएंगी। इसे सेट करने के बाद यहाँ पर हम इसे लगा देते हैं। लगाने के बाद इसे थोड़ा सा इधर लगा देते हैं, एक इसे थोड़ा सा नीचे खींच देते हैं। इफेक्ट्स को क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसे खींच देते हैं, ये नीचे खींच देंगे इसके इफेक्ट को, ये सेट हो जाएगी धीरे करके। इसी की तरह हम यहाँ से क्या करेंगे, इसे यहाँ से हम इसकी एक और कॉपी पेस्ट कर लेंगे। इसे सेलेक्ट करके कॉपी और पेस्ट, ये दोनों सेलेक्ट हो गए। इसे यहाँ से हम नीचे सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसे एक सेलेक्ट करके दो की चार कर लेते हैं, जिससे कि हमारा एनिमेशन अच्छा लगे। एनिमेशन को अच्छे लगने के लिए इसे यहाँ से करके इसे क्या करेंगे, कॉपी पेस्ट, ये आठ हो गई। ऐसे ही करके यहाँ पे हमने ये काफ़ी सारी बूंदें बना ली। इन्हें हम क्या करेंगे, अब देखेंगे, चेक करेंगे ये एनिमेशन में। ये देखिए नीचे ऐसे ड्रॉप ड्रॉप की तरह गिरेंगी। इसके बाद क्या करेंगे, हम इंसर्ट में जाएंगे और एक यहाँ पे एरो वाला तीर लेंगे। एरो तीर लेकर यहाँ पर हम इसे ड्रॉ कर देंगे कुछ ऐसा तिरछे टाइप में, तिरछे टाइप में ड्रॉ करेंगे। इसके बाद यहाँ पर इसकी आउटलाइन को हम मोटा कर लेंगे। विद में जाके रेड कलर फिल करेंगे पहले शेप फिल से, इसके आउटलाइन पे कलर करा, इसको विद को बढ़ाया, मोटा करा। मोटा करने के बाद इसे यहाँ से बढ़ा के इस पे इफेक्ट लगाएंगे, आपका एक तिरछा वाला इफेक्ट लगाएंगे। यहाँ पे ऐड इफेक्ट में जाकर और यहाँ पर इसे इफेक्ट लगाएंगे। ये देखिए ऐसा इफेक्ट लाएंगे और इसके बाद इफेक्ट को यहाँ से हम क्या करेंगे, इसे बढ़ा देंगे, थोड़ा सा आगे तक निकले ये। इस इफेक्ट को हम क्या कर देंगे, इसे आगे निकलता हुआ शो कराएंगे। इस इफेक्ट में ये बढ़ेगा, इसे यहाँ से खींच देंगे। खींचने के बाद हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा बढ़ा देंगे, बढ़ जाएगा ये। यहाँ से इसे बढ़ बढ़ाने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसे चेक करेंगे, इसे सबसे टॉप पे ले जाएंगे, मूव अप पे करके रीऑर्डर में जाके इसे सबसे टॉप पे करेंगे। सबसे पहले ये एरो चलेगा, फिर यहाँ पर ये बूंदें ड्रॉप होंगी। अब यहाँ पे प्ले करके देखते हैं, यहाँ पे चेक करेंगे, ये करा और यहाँ पर इसे सही है, बहुत बढ़िया, ये सही हो गया। इसके बाद क्या करेंगे, हम इसे इफेक्ट लगाने के बाद यहाँ पर हम इसे एक बार चेक करके इसके इसको कर देंगे हम यहाँ पर end of the slide, with previous नहीं करना, इसे करना end of slide. With previous करके ये सारी एक साथ करेंगे, विद प्रीवियस हटा देंगे हम यहाँ से, इसे एंड ऑफ द स्लाइड करेंगे बस only end of the slide, और सेंड टू बैक कर देंगे, सारी बूंदों को पीछे कर देंगे जिससे ये दिखे ना, दिखेंगे नहीं तो ये शो अच्छा नहीं होगा प्रेजेंटेशन। इसे एंड ऑफ द स्लाइड कर देंगे, प्रीवियस करके यहाँ पे एंड ऑफ द स्लाइड. अब यहाँ पे अब हम देखते हैं, यहाँ पे शो करा के देखते हैं, यहाँ से इफेक्ट में जाके और इसे यहाँ पे end of the slide okay कर दिया। अब यहाँ पे देखें ये गिरना स्टार्ट हो गई। अब इसके बाद क्या करेंगे, हम इसे एक बार देख लेंगे, राइट क्लिक करके इसका बैकग्राउंड ब्लैक कर देते हैं जिससे थोड़ा सा और अच्छा लगे प्रेजेंटेशन। और अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका स्लाइड शो करके देखते हैं, एक बार स्लाइड शो करके देखेंगे और इंसर्ट में जाकर इसमें एक टेक्स्ट और लिख देते हैं, अच्छा सा टेक्स्ट, फन टेक्स्ट है ये। यहाँ पर हम एक टेक्स्ट लिख देते हैं जिससे ये मूव करके आए। यहाँ पे इसे हटा देते हैं, इस टेक्स्ट को हटा के यहाँ पे लिख देते हैं C one only, C only for one time fun. Okay, यहाँ पे हमने कोई एनिमेशन टाइप कर दिया। टेक्स्ट टाइप करने के बाद यहाँ पर इसे हम सेट कर देते हैं। यहाँ पर सेट करने के लिए इसे सेंटर में ले लेते हैं और इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा छोटा कर देते हैं टेक्स्ट को, कंट्रोल ए करके छोटा करते हैं टेक्स्ट को छोटा करने के लिए यहाँ से, और एक ही लाइन में दिखे अच्छा लगेगा, जिससे कि एक ही लाइन में रहेगा तो। और यहाँ से इसे सेट कर लेते हैं। अब इस पर क्या करेंगे हम, इसे पर एक इफेक्ट और लगा देंगे, जो चेक कर लेते हैं हम, जो हमें आपको अच्छा लगे वो आप लगा सकते हैं इस पर इफेक्ट। यहाँ से इसे साइड कर देते हैं, ये इफेक्ट एंट्रेंस इफेक्ट वाला देखते हैं, ये सही, जो भी आपको अच्छा लगे वो यहाँ पर आप सेट कर दीजिए।
और जैसे कि मैंने ये सेट कर दिया डायमंड वाला। डायमंड वाले को यहाँ पे इनकी जगह पे आउट कर देंगे, यहाँ से इनकी जगह पे आउट कर दिया, ये आउट हो गया। ओके, यहाँ पे इसे भी हम क्या करेंगे, एंड ऑफ द स्लाइड कर देंगे, end of the slide, okay कर दिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब इसे स्लाइड शो करके देख लेते हैं एक बार। यहाँ से स्लाइड शो करा, बट ये एरो तो चल रहा है, बट बूंद नहीं गिर रही। इसमें एक चीज़ चेंजेस करते हैं, यहाँ पे इसे सेलेक्ट करते हैं पूरे इफेक्टों को, पूरे इफेक्टों को सेलेक्ट करके यहाँ पे क्या करेंगे, आप एंड ऑफ स्लाइड को हटाकर नन कर देंगे, जैसी थी पहले वैसे ही कर देंगे, ओके कर देंगे। यहाँ से इसे ओके कर देते हैं। अब ये एक बार गिरेगी, एक बार चले, बट ये बूंदें नहीं कर रही। अब ये इफेक्ट में चेंजेस करना बाकी रह गया है, बूंदों को गिराना बाकी रह गया है। अब ये बूंदें नहीं गिर रही, एक बार देखा नहीं गिर रही। इसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, फिर से इफेक्टों को सेलेक्ट करेंगे। इफेक्टों को सेलेक्ट करके हम क्या करेंगे, इनको ना, इसको हटा के ऑन माउस को ऑन कर देंगे, नन। नन करने के बाद यहाँ पर क्या करेंगे, आप ये देखते हैं, अब ये गिरना स्टार्ट हो गई, अब स्टार्ट हो गई, अब सही है, हाँ प्रेजेंटेशन सही बना है। अब यहाँ पे शो नहीं कर रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे दिखा नहीं रही है प्रेजेंटेशन में। अब क्या करेंगे, यहाँ से एस्केप करके बाहर निकलेंगे इफेक्ट से। प्रेजेंटेशन से बाहर निकलने के बाद हम क्या करेंगे, इसके एनिमेशन में जाएंगे। एनिमेशन में जाकर एनिमेशन जहाँ से हमने इफेक्ट लगाए थे वहाँ पे जाएंगे, उस मेन्यू में जाएंगे। एनिमेशन में यहाँ पे प्ले करने पे तो शो करा रहा है, बट वहाँ पे प्रेजेंटेशन स्लाइड शो कर रहे हैं तब शो नहीं करा रहा है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम जाएंगे एनिमेशन में, सबसे पहले एनिमेशन में जाएंगे। अभी भी देख लेते हैं एक बार चेक करके, यहाँ पे फिर से नहीं शो करा रहा है। एस्केप करेंगे, यहाँ से इसे बाहर निकल लेंगे। एस्केप के लिए कीबोर्ड में एस्केप बटन होता है, उसे वहाँ से बाहर निकालेंगे एस्केप से। एस्केप करके एनिमेशन में जाके ऑन माउस क्लिक कर देंगे, ऑटोमेटिकली आफ्टर कर देते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये प्रेजेंटेशन बेस्ट बना है। देखिए अब ये ड्रॉप डाउन हो रही है। ये है आपका प्रेजेंटेशन। आपको प्रेजेंटेशन कैसा लगता है आप हमें कमेंट्स करके बताइए। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।